Hello everyone, welcome to our channel Zebly Zaika, swaad ka Tadka. आज मैं बनाने वाली हूँ दही भल्ले, जिसे लोग दही बड़े भी बोलते हैं। वो कहते हैं ना, टेस्ट एक नाम अनेक। यहाँ हमने उड़द की दाल ओवरनाइट सोक करने के बाद अच्छी तरह से वॉश करके स्ट्रेन कर लिया है और इसे हम हरी मिर्च और अदरक के साथ मिक्सर ग्राइंडर में ग्राइंड करके स्मूथ पेस्ट तैयार कर लेंगे। अब हम एक बड़े से बर्तन में बीटर की हेल्प से इसे बीट करेंगे। आप चाहें तो इसे हाथ से भी फेंट सकते हैं, क्योंकि जितना ज़्यादा हम इसे बीट करेंगे इसका वॉल्यूम इंक्रीज़ करेगा और ये फैलेगा और जो वड़े हैं वो बिल्कुल सॉफ्ट और लाइट वेट बनकर तैयार होंगे। बैटर बीट हो गया है कि नहीं, इसको चेक करने का एक निंजा टेक्निक मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। क्या करना है कि थोड़ा सा बैटर लेकर पानी में ड्रॉप करना है। अगर वो फ्लोट करने लगे, अंदर डूबे नहीं, इसका मतलब कि बैटर अच्छी तरह से बीट हो चुका है। यहाँ मैं दही भल्ले के लिए मीठी दही बनाकर तैयार कर रही हूँ, जिसमें मैं दो चम्मच चीनी और एक चम्मच रॉक सॉल्ट डालकर दही को अच्छी तरह से बीट कर लूँगी। ये मैं मीठा DAHI BHALLA बना रही हूँ, जो मुझे और मेरे घर वालों को तो बहुत पसंद आता है। होप आप लोगों को भी अच्छा लगे। दही को बीट करने के बाद हम इसे फ्रीज़ में ठंडा होने के लिए रख देंगे। अब हम फटाफट से गरम तेल में भल्ले फ्राई कर लेंगे। मैं क्या करती हूँ कि भल्ले का साइज़ ज़्यादा बड़ा नहीं रखती हूँ, बिल्कुल छोटा छोटा सा भल्ला फ्राई करती हूँ। उससे क्या होता है ना कि जो भल्ला है ना वो बिल्कुल अच्छे से अंदर तक पक जाता है और जो उड़द के दाल के कच्चेपन की एक स्मेल होती है ना वो भल्लों में से बिल्कुल ख़त्म हो जाती है। करछे से पलटते टाइम एक बात का ध्यान रखें कि भल्ले एक दूसरे से चिपके नहीं और अच्छी तरह से इसे फ्राई करें। मैं क्या करती हूँ ना कि इसे थोड़ा ज़्यादा गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करती हूँ, जिससे ना भल्ला बिल्कुल क्रिस्पी और कुरकुरा सा बनकर तैयार होता है। यहाँ भल्ले बिल्कुल गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। अब हम इसे स्ट्रेन करके निकाल लेंगे। ये है फ्राई किए हुए भल्ले। एक बाउल में मैंने नॉर्मल पानी लिया है और ये जो मीठी दही मैंने बनाई थी भल्लों के लिए वो है। अब हमने करना क्या है कि फ्राई किए हुए सभी भल्लों को हम पानी में डाल देंगे और उसे हल्के हाथों से डिप करेंगे और फिर नॉर्मली उसे निकाल कर दही में डाल देंगे। हमें उसे निचोड़ना नहीं है। निचोड़ने से क्या होगा कि वो भल्ले जो है वो टूट जाएंगे और ज़्यादा देर पानी में रखना भी नहीं है, बस डालना है और फ़ौरन निकाल कर दही में डाल देना है। और यहाँ मैं एक स्पून की हेल्प से दही भल्ले को दही में अच्छे से डिप कर रही हूँ और इसे हम फ्रीज़र में फ्रीज़ होने के लिए रख देंगे, क्योंकि मीठा DAHI BHALLA जो है वो ठंडा ही अच्छा लगता है। एक घंटे फ्रीज़ में रखने के बाद DAHI BHALLA कुछ इस तरीके का दिखेगा। Now this yummy and super soft DAHI BHALLA is ready to serve. बहुत ही सिंपल रेसिपी है, नॉर्मल दही भल्ले से थोड़ा हटकर। Hope you like the video, so keep watching, keep sharing and keep supporting us. Thank you very much.